हेलो दोस्तों S.k Electronics Work में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों ये वीडियोकॉन की led tv मेरे पास रिपेयर यानी कि आई है और 24 इंच की led tv है। इसमें क्या प्रॉब्लम है? सिर्फ आवाज़ आ रही है। देखिए दोस्तों, जब आवाज़ आती है तो हमारे काफ़ी सारी कंडीशन फंसती हैं। इसमें मुझे लग नहीं रहा कि बैकलाइट ख़राब है, क्योंकि एक सेकंड के लिए बैकलाइट जलती भी है। ये इसका आपने मॉडल नंबर यहाँ पे देख लिया। ये ऑडियो वीडियो लीड लगी हुई है यहाँ पे, चाहे आपकी led tv कोई सी भी हो। देखिए यहाँ पे ऑडियो वीडियो लीड लगी हुई है कम्प्लीटली। अब इसके अंदर प्रॉब्लम है कि इसमें सिर्फ आवाज़ आ रही है हमारे दोस्तों, वीडियो नहीं आ रही है। तो देखेंगे किस वजह से ऐसी दिक्कत होती है। इसे स्टैंड बाय से रिलीज़ करते हैं, किस वजह से ऐसी ऐसी दिक्कत बनती है वो दिखाते हैं। तो साइड से मैंने पावर ऑन करते हैं इसको, तो इसे हमने पावर ऑन कर दिया है और यहाँ पे आप सुन सकते हो।
OH आबंध की ध्रुवता कम हो जाती है।
देखिए अभी इसमें एक सेकंड के लिए ब्लू लाइट आई थी, मतलब इसमें एक सेकंड के लिए बैकलाइट जल रही है।
इससे अम्ल सामर्थ्य कम हो जाता है। इसके कारण अल्कोहलों के अम्ल सामर्थ्य का घटता क्रम प्राथमिक अल्कोहल देखेंगे सबसे अधिक अम्लीय है क्योंकि
उसके पश्चात इसमें दोस्तों स्क्रीन हमारी नहीं आ रही है, बैकलाइट नहीं जा रही है। अब उसमें क्या ख़राब हो सकता है वो देखेंगे। हमें नहीं लग रहा कि बैकलाइट ख़राब है, लेकिन फिर तो खोलने के बाद पता लगेगा। सेट को ऑफ करके दोबारा ऑन करते हैं, स्टैंड बाय से रिलीज़ करते हैं और दोबारा देखते हैं आवाज़। तो देख सकते हो दोस्तों, सुन भी सकते हो,
ऑक्सीजन पे बढ़ेगी और ये OH बंध की ध्रुवता कम होती जाएगी।
आवाज़ इसमें प्रॉपर आ रही है, एकदम ज़बरदस्त, कोई दिक्कत नहीं है।
ध्रुवता के कम होने से अम्लीय गुण कम हो जाता है क्योंकि यहाँ एक ही प्लस आई प्रभाव लग रहा है प्राथमिक अल्कोहल में, जबकि द्वितीयक अल्कोहल में दो प्लस आई प्रभाव लग रहे हैं और ध्रुव।
आवाज़ में कोई समस्या नहीं है, जो समस्या है मेन पिक्चर की है, पिक्चर नहीं आ रही है। अब दोस्तों इसे कैसे कैसे रिपेयर करना है देखिए, स्टेप बाय स्टेप आप आपको अब कम्प्लीटली समझाते हैं। वीडियो को लास्ट तक बने रहे, काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है वीडियो, जो नए मैकेनिक के लिए, खासकर उनके लिए, जो पुराने मैकेनिक है उनके लिए भी। तो दोस्तों हम इसे यहाँ पे ओपन कर लेते हैं। दोस्तों मेरे मैंने यह मशीन आज ही ली है, काफ़ी अच्छी मशीन लगी मुझे। ये मैंने BuildSkill से मंगाई थी दोस्तों, ऑनलाइन वेबसाइट है। काफ़ी अच्छी मशीन है, एक बार चार्ज करने पे काफ़ी चल जाती है और हल्की के हल्के का लाइट वेट है और ज़्यादा महंगी भी नहीं है। उन्नीस सौ कुछ रुपए की है दोस्तों, फ़िलहाल लेटेस्ट प्राइस जो है इसका। अगर आपको चाहिए तो मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से ख़रीद सकते हो जाके। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे हम इसको खोल लेते हैं। यहाँ पे दोस्तों DTH यानी कि सेट टॉप बॉक्स इनबिल्ट है इसके अंदर ही, तो इसे हम यहाँ पे खोल लेते हैं। सिम वाला है तो इसके सारे पेज खोल लेते हैं बैक साइड के, यहाँ पे जितने भी इसमें लगे हुए हैं। तो यहाँ पे वीडियो को थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड करते हैं, आपका समय बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करेंगे दोस्तों। जल्दी से यहाँ पे ओपन कर लेते हैं इसको। तो सभी पेज आपको केयरफुली खोलने हैं और जब आप led tv repair करें उसके नीचे कुछ भी ना हो। और जो चैनल पे नए हो प्लीज़ यार सब्सक्राइब कर लो, बिल्कुल फ्री है, कोई पैसा नहीं ले रहे, कोई चार्ज नहीं ले रहे, और एक लाइक तो बनता है दोस्तों, इतनी मेहनत करके आपके लिए वीडियो बनाते हैं। तो दोस्तों देखिए ये led tv पहली बार खुला है हमारे पास और अंदर से काफ़ी ज़्यादा हालत ख़राब है, काफ़ी ज़्यादा गंदगी जमी हुई है। तो पहले जो हम कनेक्टर है इसे वो बाहर निकाल लेते हैं, क्योंकि ये दोस्तों इसके अंदर सेट हुआ हुआ है। और ये हमारा LVDS केबल है, और ये हमारे बैकलाइट के लिए जो ये जो पिक्चर चलती है ना, मतलब पिक्चर चलती है उस पर जो लाइट आती है तभी हमें दिखाई देती है। वो प्रकाश जो पड़ता है हमारी पिक्चर पे, ग्राफिक पर, वो जब भी हमें दिखाई पड़ता है वो हमारी नज़रों तक जो आता है। तो दोस्तों ये पिक्चर की लाइट होती है, मतलब एक तरह से बैक लाइट के, यानी कि बल्बों की लाइट के लिए ये बल्ब लग, तार लगे हुए हैं। अब इसके अंदर दोस्तों छः तार लिकड़े हुए हैं, दो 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 करके। तो दोस्तों हमारे तीन स्ट्रिप इसके अंदर लगी हुई होंगी। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक बार यहाँ पे वोल्टेज चेक करके देख लेते हैं। वैसे वोल्टेज क्या होता है इसमें, ये बल्ब जो है ना सीरीज में होते हैं, मतलब ये जो तीन स्ट्रिप अंदर लगी होती हैं सीरीज में लगी होती हैं, इसके ऊपर ही सीरीज बनाई गई होती है। अब वो कौन कौन सी है वो वोल्टेज चेक करके देख लेंगे कि कुछ आ रही है नहीं आ रही, नहीं आ रही तो कोई बात नहीं, बैकलाइट चेक करनी होगी सबसे पहले उसके लिए हमें। तो सबसे पहले हम यहाँ पे मेन लाइन दे करके हमें ये कंफर्म करना होगा कि बोर्ड की दिक्कत है या बैकलाइट की दिक्कत है। उससे भी कंफर्म आपको कैसे करना है, तो मल्टीमीटर लेना है। मल्टीमीटर से आपको 200 वोल्ट डीसी पे लगाना है इसको, ठीक है। मल्टीमीटर को 200 वोल्ट डीसी रेंज पे, ठीक है। इतना लगाने के बाद सेट को करना है आपको ऑन। स्टैंड बाय से लीज नहीं करना, पहले आपको ऐसे ही वोल्टेज चेक करनी है। यहाँ पे दो पिन का भी कनेक्टर है साइड में बैक लाइट का, उस पर भी, और ऐसे इस पर आपको बारह वोल्टेज आनी चाहिए थी, मतलब जो जो इसके अंदर वोल्टेज बननी है। तो मीटर तो ओके है, तो यहाँ पे इसमें बारह वोल्ट आनी चाहिए थी। तो फ़िलहाल ये बारह वोल्ट भी हमें नज़र नहीं आ रही हैं। तो एक बार सेट को स्टैंड बाय से रिलीज़ करते हैं और देखते हैं। सेट को स्टैंड बाय से रिलीज़ कर लिया है हमने, अभी दिखा देते हैं आपको। ये देखिए दोस्तों ऑडियो वीडियो के लिए लगा रहा हूँ तो यहाँ पे ऑडियो आ जा रही है।
एल्किल समूह कैसा होगा? प्लस आई जिससे कि ऑक्सीजन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी और बढ़ जाएगी।
तो हमारे यहाँ पे जो है वोल्टेज हमें कोई भी शो नहीं हो रही। अब इसके अंदर दोस्तों मेन का कौन सा है और सीरीज़ का कौन सा है, उसके लिए कंफर्म कैसे करेंगे, आपको बोर्ड को खोलना होगा।
कार्बनिक रसायन में यदि कोई आयनिक स्पीशीज जिसमें इलेक्ट्रॉन का घनत्व किसी एक सिरे पे बहुत ज़्यादा बढ़ जाए तो वो उसके स्थायित्व को कम कर देता है।
अब कौन सा कौन से में सीरीज़ हो रहा हो तो उसके लिए ऊपर से पता लगाना थोड़ा डिफ़िकल्ट हो जाता है, वो टेस्ट कर करके ही पता लगता है, लेकिन उसमें थोड़ा सा समय लग जाएगा, पाँच एक दो मतलब आपका थोड़ा समय लग जाएगा, लेकिन वो हम समय नहीं लेंगे।
तो इस तरह से एल्कोक्साइड आयन कम स्थायी है है ना? और फिनॉक्साइड आयन कैसा होगा? क्योंकि ये जो नेगेटिव चार्ज है, इसका कॉन्जुगेशन है और रेजोनेंस के द्वारा ये नेगेटिव चार्ज मॉलिक्यूल विस्थानीकृत हो जाएगा और।
आपको पहले हम बैकलाइट चेक करने का तरीका बताते हैं, क्योंकि पहले हमें बैकलाइट ही चेक करनी होगी, कार्ड को बाद में चेक कर लेंगे, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है, कार्ड को फाइनल चेक करने दिखाएंगे। देखिए अब हम बैकलाइट चेक करते हैं, इसके अंदर दोस्तों तीन स्ट्रिप लगी हैं। तीन स्ट्रिप का मतलब है दोस्तों आपको थ्री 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 वोल्ट की, यानी कि इसमें तीन दूनी छः, तीन तीनों तीन चौक बारह, तीन पंजे पंद्रह, तो पाँच पाँच की, यानी कि तीन वोल्ट की पाँच एलईडी, तीन वोल्ट की पाँच एलईडी लगी होंगी, यानी कि वही सोलह से सत्रह वोल्टेज दिखाएगा। तो दोस्तों हमें यहाँ पे तीन इसमें स्ट्रिप लगी हुई हैं पाँच एलईडी की तीन वोल्ट में, पाँच एलईडी तीन वोल्ट में। अब हमें ये दोस्तों कंफर्म करना है कि बैकलाइट हमारी कौन सी ख़राब है कौन सी ठीक है। अगर तीनों में से कोई सी में भी दिक्कत होगी ना, उन्नीस बीस भी, तब भी हमारी दोस्तों बैकलाइट नहीं जलेंगी। तो हमें बैकलाइट टेस्टर लेना है। देखिए ये हमारा बैकलाइट टेस्टर हमने ऑन कर लिया है। इससे क्या पता लगता है, हमें ये चेक पता लग जाता है कि हमारी बैकलाइट जल रही है नहीं जल रही है। तो थोड़ा सा उसके लिए आपको मैं दिखा देता हूँ। पहले आपको शुरू के दो तारों पे देखिए, शुरू के दो तारों पे माइनस पे माइनस प्लस का प्लस लगाता हूँ। देखिए सही तरीके से लगाता हूँ, थोड़ा कैमरा हिल गया था।
तो ये देखिए दोस्तों सोलह पॉइंट कुछ वोल्टेज वहाँ पे आ रहे हैं। और इसके अगर बैकग्राउंड में देखूँ तो मैं जैसे अब आपकी बैक led tv है, इसके बैकग्राउंड में एक होल खुला हुआ है जहाँ पे इसकी लाइट दिखाई दे रही है, तो वहाँ पे हल्का से थोड़ी लाइट भी दिखाई दे रही है। आप आपको गौर से देखना है, यहाँ पे देखिए, ये देखिए पेज के पास देखिए, मैं आपको थोड़ा सा सही तरीके दिखाऊंगा, मैं दोबारा दिखा देता हूँ आपको। देखिए पहले चेक करता हूँ, यहाँ देखना, यहाँ पे ये जो होल है ना, यहाँ पे देखना पेचकस के बाद मैं जस्ट यहाँ पे अभी लगाता हूँ तो यहाँ पे हल्की सी लाइट चलेगी। देखिए तो अभी देखना गौर से, यहाँ पे जो होल खुला हुआ है तो ये देखिए आपको थोड़ी सी लाइट फील होती हुई दिखाई दे रही होगी। इसका मतलब यहाँ पे बैकलाइट इसके अंदर जल रही है, ठीक है। और जो लास्ट वाली बैकलाइट चेक करता हूँ, देखिए दोस्तों लास्ट वाली भी देखिए जल रही है, देखिए बंद होके जल जल के बंद हो जा रही है। देखिए थोड़ा सा ध्यान से देखिए आप, देखिए, ठीक है ना। तो दोस्तों ये ऊपर से पता लगाने का तरीका है। अब लेकिन दोस्तों हमें डिफरेंट क्या लगा, हमने तीनों बैकलाइट चेक करी, तीनों बैकलाइट में एक बैकलाइट पे वोल्टेज डिफरेंट लगे, मतलब कुछ अलग लगे। देखिए पहली चेक करता हूँ, देखिए सोलह पॉइंट कुछ वोल्टेज आ रहे हैं, ठीक है, सोलह पॉइंट या सत्रह, ठीक है। दूसरी चेक करता हूँ, देखिए दूसरी पे भी कुछ सही अप्रोक्स बिल्कुल करीब इतने ही आ रहे हैं, सोलह पॉइंट कुछ। और लेकिन जो लास्ट वाली है देखिए इस पर पच्चीस पॉइंट पाँच आ रहे हैं, उनतीस हो जा रहे हैं, छब्बीस हो जा रहे हैं, सत्ताईस हो जा रहे हैं। इसका मतलब है दोस्तों तीसरी वाली बैकलाइट हमारी वीक हो चुकी है, उसको कोई सा बल्ब ख़राब हो चुका है। वो टेस्टिंग में आ जाता है, लेकिन जिस समय लोड पड़ता है उस समय पे दोस्तों वो सीरीज से लाइन कट जाती है। तो इसका मतलब क्या हुआ दोस्तों, हमारी बैकलाइट इसके अंदर तीसरी ख़राब है। उसको हम दोस्तों नेक्स्ट पार्ट में खोलेंगे और, और नए चेंज करके आपको ठीक करके दिखाएंगे। तो नेक्स्ट पार्ट आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, अगले दिन आपको वीडियो मिल जाएगी। Thank you for watching this video.